इस मंदिर में भग्तों की भारी भीड रहती है, शिवरात्री के समय यहाँ पर मेलिक आयोजंडी होता है महाशिवरात्री के शुब अवसर पर गोला मठ्ध शिव मंदिर में शिवलिग का भविश रिंगार हुआ, यह मंदिर चंदेल राजाओं दोरा बनाया गया था चंदेल राजाओं ने एक ही इस सिला को तराश कर इस मंदिर का निर्माण किया था, धार्मिक महत्व के हिसाब से भगवान शंकर का ये मंदिर बहुत महत्वकोण है मां शिवरात्री के दिन सुबा से ही इस मंदिर में भक्तों की भीड रहती है भक्त भगवान भोले नाथ के दर्शन करने पहुच जाते हैं और शिवरात्री के दिन यहाँ पर मेले का आयोजन भी किया जाता है भोले नाज जी का जो पुरा तत्त के समय से ये प्रचीन मंदिर है जो एक रात में कहा जाता है कि एक रात में विसकर्मा जी के द्वारा ये मंदिर का निर्मान कार किया गया है मेरी अपील है महाशिवरात्री का महापर्व है इसमें मैयर शहर और मैयर तैसील एवं जिला के लोग दर्शन कनने आएं महाशिवरात्री में भगवान भोले नाज जी का मंदिर लाइट और फूलों से पूरा सजाया जा रहा है और ऐसा प्रयास किया जा रहा है कि भगवान क के दाननाद का सरूप यहां भगवान महादियो मंदिर में मिले। साड़े साथ बजे महा आर्थी का आयोजन है। सुवे से भंडारा प्रसाद वित्रन होगा। मेरी मैयर की समस्त जनता श्वी भक्तों से यह अपील है कि ज्यादा से ज्यादा लोग भंडारे का प्रसाद ग् और भगवान भुले नाज जी का दर्शन करें। वो खबरें जो आपके काम की है। वो खबरें जो आपके लिए जरूरी है। हर आम और खास से चुड़े मसले। हर मसले का सटीक विश्लेशन। हम करते हैं सत्य का अनवेशां। तखलनीउज आपके अब देख रहे हैं आपके लिए।